नमस्कार, lunar astro में आपका स्वागत है। आज का जो टॉपिक है वो है उपाय, remedies किस तरीके से की जाती हैं, क्यों की जाती हैं, क्या remedies से सब कुछ ठीक हो जाता है, क्या remedies ही आखिरी सच है तो पुरुषार्थ कहाँ है और फ्री will कहाँ पे चार्ट में देखी जाती है। तो रेमेडी जो शब्द का ओरिजिन है, जो कि लैटिन शब्द से बना है, दो शब्द में इसमें मिले हैं, आर री और मेडी, जिसका अर्थ ये है री हील करना। मतलब आप अगर बीमार पड़ जाएं, शरीर अगर बीमार पड़ जाए तो उसको हील करने के लिए जिस मार्ग का प्रयोग किया जाए उसको रेमेडी कहते हैं। उपाय का अर्थ है कोई युक्ति, कोई साधन जिससे कि आप जिस भी परेशानी में, जो भी परिस्थिति में आप फंस गए हैं, उस परिस्थिति को बदल दिया जाए, इसको उपाय कहते हैं। और आपकी प्रेजेंट कंडीशन से जो आपको उठा लिया जाए, आपका उत्थान हो, तो वहां पर उपाय का उल्लेख है। लेकिन ना उपाय एक्चुअली में होता क्या है, उपाय के तीन भाग जिस तरीके से हमने एक पिछले वीडियो के अंदर डिस्कस किए कि remedies तीन प्रकार की होती हैं। उसमें से सबसे पहले प्रकार की रेमेडी होती है जो कि पंच तत्व को लेके बनती है। उसके बाद एक रेमेडी आती है जो कि आकाश तत्व से आती है, जिसको सेलेस्टियल कहते हैं, सेलेस्टियल remedies. और ज्यादातर ज्योतिष उपाय सेलेस्टियल remedies के होते हैं। उसके बाद जिन लोगों के दो लेवल हो जाते हैं, उसके बाद जो टॉप ऑफ द पिरामिड है, जो कि बहुत कम लोग कर पाते हैं, जिसको साधना कहते हैं, उसको रिचुअल्स कहते हैं, जिसमें आप पांच तत्व और आकाश की ऊर्जा को मिला के एक बड़े प्रकार का साधन करते हैं, उस साधना करते हैं, तो उसको रिचुअल्स में डाला गया। ये सबसे आखिरी प्रकार है। जैसे कि चालीस दिन एक पर्टिकुलर मुहूर्त के अंदर एक पर्टिकुलर काम करना, ये इस प्रकार की साधना है। और साधना करने से बहुत सारी चीजें सिद्ध हो जाती हैं। प्रैक्टिस है किसी भी चीज को, जैसे कि एक मैथमेटिशियन की सिद्धि ये है कि उसको फटाफट ब्रेन के अंदर चीजें कैलकुलेशंस हो जाते हैं, सिद्धि है प्रैक्टिस। कोई चीज आप इतनी ज्यादा प्रैक्टिस कर लीजिए कि वो आप सबकॉन्शियसली करने लग जाएं। लेकिन यही जब आप आकाश तत्व के अंदर किसी चीज को करने की आदत डाल लेंगे तो वो चीजें आपके लिए बहुत आसानी से सुगम हो जाएंगी। इसी को साधन कहा गया या साधना कहा गया। तो उपाय ना, बेसिक उपाय क्या होते हैं या बेसिक स्ट्रक्चर क्या है किसी भी उपाय को करने का, कि जो कुंडली है या चार्ट है उसके अंदर एक बेसिक ह्यूमन नेचर है और हर व्यक्ति के लिए अलग प्रकार का उपाय है। जैसे कि मुझे ऐसा लगता है कि जो लोग इंटेलेक्चुअल होते हैं उनके लिए इंटेलेक्चुअल remedies होते हैं और कुछ बेसिक remedies हर किसी को करने चाहिए। वो remedies नहीं है, लाइफस्टाइल है। जब आप लाइफस्टाइल में चेंजेस करते हैं आपको उसके रिजल्ट्स अपनी पूरी जिंदगी में दिखाई देते हैं।
तो जब आप उपाय कर रहे होते हैं या कोई भी ऐसा कोई कार्य कर रहे होते हैं जिससे आपका उत्थान हो, आपकी जिंदगी में ज्यादा ऊर्जा आए, सारा का सारा खेल तो ऊर्जा का है ना कि आपके पास कुछ ऐसा नहीं है जो आपको चाहिए और उसके लिए आपको ऊर्जा बढ़ानी पड़ेगी। मतलब एक फिजिक्स का लॉ है, level has to be raised, work has to be done. बहुत सिंपल सा प्रिंसिपल है और ये प्रिंसिपल ना पूरी दुनिया में काम करता है। ये प्रिंसिपल ज्योतिष में भी काम करता है। कोई व्यक्ति ये सोचे कि मैं एक पर्टिकुलर ग्रह के साथ पैदा हुआ हूं, उस ग्रह की ऊर्जा नहीं है। ऊर्जा मतलब छह प्रकार के जो बल हैं, षड बल जिनको कहा गया, उनमें से एक ऊर्जा मिसिंग है या दो ऊर्जा मिसिंग है। वो ग्रह अपना रिजल्ट सिर्फ सपने में दे पा रहा है या आधा कर पा रहा है, आधा नहीं हो पा रहा, और जो नहीं हो पा रहा उसके लिए आप ज्यादा तंग हैं। तो जिस चीज के लिए आप ज्यादा तंग हैं उसको ठीक करने के लिए उस प्रकार की ऊर्जा देना जरूरी है। जब आप ये काम करने लग जाते हैं तब आपके अंदर ऊर्जा आती है। तो आप जिस भी चीज के लिए, जो भी चीज आपकी लाइफ के अंदर से कम हो रही होती है, जैसे कि चाहे वो पैसा हो, यश हो, कीर्ति हो, मान हो, आपको वो चीज मिलने लग जाती है। ये बहुत इस सीधा सीधा प्रकृति का नियम है। अब इसके अंदर ना remedies का अर्थ ही यह है कि आप कोई चेंज करने वाले हैं, आप अपने जीवन के अंदर कोई बदलाव लाने वाले हैं। तो इस बात को मान के चलेगा कोई भी उपाय आसान नहीं होगा, वो डिसिप्लिन मांगेगा, वो स्ट्रिक्टनेस मांगेगा, वो आपसे आपको बदलने की प्रक्रिया के अंदर लेके आएगा। यही उपाय है। अगर आप इसके लिए तैयार नहीं हैं तो ज्योतिष आपके लिए है नहीं। ज्योतिष ना उन लोगों के लिए है जो अपने अंदर, जिनको लाइट मैन की तरह लाइट दिखाई जाए और बोला जाए आगे गड्ढा है या आगे चढ़ाई है, आगे ढलान है, ठीक से चलाना है, और वो उस बात को सुने, उनके लिए ज्योतिष बहुत अच्छा काम करता है। अगर आप ये सोच सक चुके हैं कि मेरे को यही काम करना है, है ना, यहीं पे तो फ्री will है कि आप एक पर्टिकुलर काम करना चाहते हैं, वो पर्टिकुलर काम नियति नहीं चाहती करना, आप उसके अंदर बहुत ताकत लगाएंगे, आप उसके अंदर पूरी जान झोंकेंगे, उसके बाद फिर आपको परेशानी होगी। हो सकता है नियति ने आपके लिए कुछ और सोचा हो। तो कई बार ना बड़ा पिक्चर देखना पड़ता है और ज्योतिष का काम है आपको बड़ा पिक्चर दिखाना। वो बड़ा पिक्चर जब आपको सामने आने लगता है या दिखाना दिख, दिखाई देने लगता है कि देखिए आपका लाइफ का गोल यहाँ नहीं है, यहाँ है, आपके ब्रेन को भी क्लैरिटी हो जाती है और मेहनत किस जगह पे करनी है।
तो हर घर का एक उपाय है, बारह घर हैं। बारह घर इसलिए क्योंकि पूरे आकाश को बारह भागों में बांटा गया ऊर्जा के बेसिस पे, उसके बाद सत्ताईस नक्षत्रों में बांटा गया और फाइनल डिवीजन किए गए। लेकिन ये बारह भाग मोटा मोटा सबको पता है, इन बारह भागों के अंदर ही, बारह खानों के अंदर ही पूरी जिंदगी का सार है। आप जब ये बारह भागों में से बारह ऐसी चीजें करने लग जाते हैं, सुबह जागने से लेकर रात के सोने तक, पहले घर से लेकर बारहवें घर तक, आप जब कुछ लाइफस्टाइल चेंजेस अडॉप्ट कर लेते हैं तो लाइफ के अंदर ऑटोमेटिकली शांति आने लगती है। लाइफ के अंदर ऑटोमेटिकली ऊर्जा प्रवाह होने लगता है, क्योंकि अब आप कॉन्शियसली कुछ काम करने वाले हैं। जो लोग ये बोलते हैं ना कि आ, मैंने कुछ लोगों को ये बोलते हुए सुना कि ज्योतिष काम नहीं करता अगर आप आध्यात्मिक कहता हूँ। हाँ बिल्कुल ठीक है, अगर आप एनलाइटेंड हैं, एनलाइटेंड मतलब ज्योतिष का काम भी तो आपको एनलाइटेंड करना है, आपको रास्ता ही तो दिखाना है। अगर आप वो देख पा रहे हैं कि ये होने वाला है, आपको ज्योतिष का जरूरत नहीं, ये बात मान के चलेगा। आप अगर आप ये सुख दुख में सम हैं, अगर आप स्थिर बुद्धि हो गए हैं, स्थिर बुद्धि गीता के अंदर एक शब्द है जो कि आता है कि जो स्थिर बुद्धि वाला व्यक्ति हो, तो स्थिर बुद्धि का मतलब है कि जो बिना अपने ईगो अपने डिसीजन को प्रकृति में थोपे हुए कि मेरे को ये चाहिए, मेरे को ये करके दो, सिर्फ सब कुछ प्रकृति पे छोड़ देता है, स्थिर बुद्धि हो जाता है, उसको ज्योतिष का जरूरत कम पड़ता है। जिन लोगों का एनलाइटमेंट नहीं हुआ होता उनको ज्योतिष के पास जाना चाहिए। जिनको भक्ति, जो लोग भक्ति मार्ग पे चल रहे हैं और उन्होंने सब कुछ छोड़ दिया है, उनके अंदर से ईगो खत्म हो गया है कंप्लीटली, उनको नहीं जाना चाहिए। जिन लोग, जो लोग ज्ञान मार्ग पे चल रहे हैं, जो लगातार अलग-अलग ग्रंथ पढ़ के ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि ये कॉस्मोस किस तरीके से काम करता है, उनको एक बार ज्योतिष के पास जाके सिर्फ ये पूछना चाहिए कि क्या ये मार्ग ठीक है, क्योंकि मार्ग दिखाना ही ज्योतिष का काम है और इसके अलावा और कोई काम है नहीं। बहुत सिंपल सा एक फॉर्मुलेशन है। तो मैं पहले घर से चालू करता हूँ। ये ये बताना जरूरी था इस वीडियो के स्टार्टिंग में उपाय पे आने से पहले कि आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं किसी भी उपाय से, है ना। और मैं इसको बताते हुए चलूंगा, बहुत सारे डिफरेंट सूत्र बताते हुए चलूंगा, बीच में डिफरेंट ग्रहों के बताते हुए चलूंगा, तो उसको सुनते हुए चलिए। तो पहला घर ना आजादी है, पहला घर आपका अपना शरीर है, पहला घर आपका निजी स्वास्थ्य है। तो यहाँ पर सूर्य उगता है, यहाँ पे ईस्टर्न होराइजन है, और हमेशा घर पहले है, राशि बाद में है, ध्यान रखिएगा। घर जो है पहले आया है तो घर का वैल्यू ज्यादा है। जितने भी ग्रंथ हैं, चाहे वो होरा शास्त्र है, चाहे वो होरा सारा है, घर का इंपॉर्टेंस पहले है, राशि का बाद में है। तो घर की जब बात करते हैं तो पहले घर के अंदर अगर आप एक बहुत सिंपल सा एक काम करें कि आप डेली सुबह उठें, और डेली सुबह उठते ही आप अपने दिन की शुरुआत अपनी हेल्थ पर ध्यान देने से करें और आप अपनी लाइफ के अंदर प्रायोरिटीज सेट आउट कर लें कि मेरी लाइफ की प्रायोरिटी ये है। क्या है, बहुत सारे लोग अपनी जिंदगी जी नहीं पाते, वो जिंदगी किसी और की जी रहे होते हैं। जिन लोगों के लगन के अंदर हीन ग्रह होते हैं, जिनके लगन का मालिक नीच हो जाता है, जिनका एनर्जी फ्लो कहीं और जा रहा होता है, किसी और के लिए वो तत्पर होते हैं, क्योंकि अपने अंदर इतनी ज्यादा कॉन्फिडेंस नहीं है, हीन भावना है, उन लोगों के लाइफ के अंदर वो उठते ही सुबह से दूसरों के बारे में सोचना चालू कर देते हैं, अपने को प्रायोरिटी नहीं देते। तो लाइफ में सबसे पहला प्रायोरिटी, और ये दिन की शुरुआत में भी है और ये लाइफ का गोल भी होना चाहिए, आप कब तक एडजस्ट करके जिंदगी के अंदर जो मिल रहा है आप खा लोगे, जो मिल रहा है पहन लोगे, कभी तो आके आप अपनी जिंदगी जीने का तरीका ढूंढोगे और जिंदगी को उस तरीके से, लाइक फॉर कुछ लोग बोलते हैं मेरे को आईफोन 16 लेना है ना, अभी अभी रिलीज हुआ है, लेकिन क्यों लेना है? वो जो व्यक्तियों का लगन लॉर्ड बहुत स्ट्रांग होगा, लगन का मालिक ठीक ठाक जगह पे बैठा होगा, बोलेगा जरूरत होगा लेंगे, नहीं होगा नहीं लेंगे, हमें फर्क पड़ता नहीं। क्यों आ, किसी बेवकूफ की तरह लाइन में लगना। तो ये जो पहला घर है ना, ये पहला घर बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देखना जिनका पहला घर बहुत मजबूत होता है ना, वो कहते हैं लाइन वाइन में नहीं लगना, ये खेल हमसे नहीं खेला जाएगा। क्योंकि पहला घर अगर लगन का मालिक ताकतवर है तो ना लाइन में लगना है, ना किसी और चीज को प्रायोरिटी देखना है। प्रायोरिटी अपने लिए अपने आप है कि मैं जिस तरीके से जीवन जी रहा हूं वो बहुत बढ़िया है, आपको उसके साथ एडजस्ट करना है, मैं एडजस्ट नहीं करूंगा। ये लगन का मालिक ताकतवर हो जाए तो करना है। अब क्या होता है, जिनका लगन का मालिक कमजोर होता है ना, वो क्या करते रहेंगे बेचारे, वो तड़पते भी रहेंगे, वो दूसरों को दोष भी देते रहेंगे, और उनके जीवन में ना एक तरीके का जिसको बोलते हैं कि एक नकारात्मक व्यू बन जाता है जीवन को लेके, क्योंकि वो खुल के नहीं बोल पा रहे हैं, वो खुल के अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं, वो अपने जीवन जी नहीं पा रहे हैं, वो जीवन जी रहे हैं किसी और का, वो जीवन जी रहे हैं किसी और कंपनी के लिए, किसी और व्यक्ति के लिए। तो ध्यान रखिएगा, लाइफ इट इज लाइफ में वर्थ नहीं है। और इसके लिए मैं हमेशा एक कहानी बोलता, एक कहानी मैंने पढ़ी जो कि एक हस्बैंड और वाइफ के बीच की थी। एक वाइफ ने पूछा अपने हस्बैंड से, अगर मेरी डेथ हो जाए तो तुम क्या करोगे? उन्होंने बोला कि मैं जॉब छोड़ दूंगा, मैं घर पे रहूंगा, मैं बच्चों का टेक केयर करूंगा।
और बच्चों को टेक केयर करने कर, करके और मैं जितना भी जो इनकम मेरे पास है सेव्ड है उसके साथ छोटा मोटा बिजनेस कोई कर लूंगा, ऑनलाइन वर्क फ्रॉम होम ले लूंगा और करके मैं यहाँ पर टाइम बिताऊंगा। तो वाइफ ने बोला फिर मेरे मरने का इंतजार क्यों है तुमको, ये काम अभी भी तो हो सकता है ना, ऐसा थोड़ी है कि मेरे मरने पे ही तुम ऐसा करोगे कि तब तुम मेरे को याद करोगे कि तब ये काम किया जा सकता है, अभी भी तो कर सकते हैं ना ये काम। तो हस्बैंड को रियलाइज हुआ कि बात तो ठीक है।
Being happy and blissful is the first requirement of human soul. But happiness is not achieved by fancy jargons or quotes. Happiness is achieved when you work to solve your inner conflicts. Happiness is achieved when you work to remove the energy deficit of your system. Hi, I'm Dipanshu Giri. I'm the author of Amazon bestseller Rituals of Happy Soul. I have written a simple but yet most powerful book with series of rituals of universe which can help you out to resolve your inner conflicts. It's a step-by-step do-it-yourself guide. Anyone can perform these rituals and see the effect. I wish you best of luck. I'm looking for your feedback once you read the book. Thank you.
Wife ने बोला भाई ऐसा खर्चा भी तो नहीं मेरा कि या सारा पैसा का खर्चा मैं ही तो नहीं मांग रही, वो खर्चा जो तुम तब बचाने का सोच रहे हो अब कर लो। तो ये जो सीख है ना कि आप जिस चीज के लिए वेट कर रहे हो ना कि एक झटका लगेगा तो मैं ऐसा करूंगा, वो अब क्यों नहीं कर रहे हो, वो काम ना आज से चालू करना है। तो अगर आपको लगता हो ना कि आप, और वैसे भी ना देखिए आपके जीवन में आपके भाग्य ने लिख के भेजा गया है, अगर आपको ये लगता हो ना आपका भाग्य का पैसा किसी और की वजह से आएगा, ऐसा है नहीं, आप लिखवा के लाए हो। आप कुछ चीजें ना फिक्स्ड हैं, मतलब दो पांच आठ ग्यारह फिक्स साइंस हैं, फिक्स हाउसेज है, ध्यान रखिएगा। वो परिवार, पैसा, इज्जत, मान, शोहरत, मृत्यु और आपके दोस्त जो नॉन टेंजिबल्स हैं सारे के सारे, ये टेंजिबल आइटम्स हैं, ये आप लिखवा के लेकर आते हो। इसके अंदर कोई, और रामायण में भी इसी इसकी चौपाई है, यही चार चीजें आपके साथ जाएंगी। तो ये चार चीजों को लिखवा के लाया जाता है। तो जब घटना नहीं, बढ़ना नहीं, तो ढंग से अपने जीवन को जीना है। दबकर छुपकर कभी किसी का भला हुआ नहीं। तो जिनका लगन का मालिक या लगन में बहुत अच्छे ग्रह बैठे होते हैं, वो आपको देखेगा वो कॉम्प्रोमाइज करते नहीं, वो कहते हैं नहीं कॉम्प्रोमाइज नहीं है, अगर बिजनेस क्लास फ्लाइट नहीं है तो नहीं जाना है, अगर कोई इज्जत से नहीं बुला रहा है नहीं जाना है, कोई बात नहीं, हम अपनी जगह पे बहुत खुश हैं, जिंदगी बहुत बढ़िया चल रही है। ये जो एटीट्यूड होता है ये लगन का मालिक देता है, ये किसी किसी को भगवान बख्श बख्शता है सही में, हर चार्ट में नहीं मिलेगा। ज्यादातर लोग अपनी ही इच्छाओं के अधीन मिलते हैं। जब ईश्वर ने आपको किसी चीज के अधीन बनाना होता है तो वो आपको बहुत सारी इच्छाएं देके भेजते हैं और बोलते हैं जाइए इनके अधीन रहिए। गीता में भी यही है, गीता का भी एक श्लोक बोलता है कि जो लोग कुछ लोग बहुत सारी इच्छाओं के अधीन होकर मरते हैं। वो पूरा जीवन किसी न किसी इच्छा के अंदर ही, किसी न किसी इच्छा पूर्ति के लिए ही लगे रहते हैं। तो कभी तो जीवन के अंदर आप दस मिनट बैठिएगा और सोचिएगा जो है बहुत है, इससे ज्यादा नहीं चाहिए था। जिस दिन वो फीलिंग आ जाती है, यकीन मानेगा लिबरेशन का पहला पार्ट आ जाता है। जिस दिन आपको लगता है कि अब कुछ नहीं चाहिए, अब जितना मेटरलिस्टिकली होना था हो चुका है, दिमाग वहां पे आपको मुक्त कर देता है और सडनली जो फीलिंग है ना लिबरेशन की, वो आपको बहुत सारे अच्छे काम करने के लिए प्रेरित करती है। ध्यान रखिएगा, पाप करने के लिए जो मार्ग है ना, वो इच्छाओं के द्वारा ही बना जाएगा और पुण्य का मार्ग हमेशा इच्छाओं को त्याग कर बना जाएगा। जब आप बहुत लिबरेटेड होंगे तब बोलेंगे आप कुछ अच्छा करते हैं, कुछ बहुत अच्छा करते हैं। तो ये था पहला घर। पहला घर के अंदर अपनी जो इच्छाएं हैं उनको काबू में रखिए और फोकस कीजिए मेरे को क्या चाहिए। अपने आप से पूछिए, अपने अपने आप से कई बार सवाल पूछिए, क्या चाहिए और जिंदगी में। और जब जवाब मटेरियलिस्टिक चीजों से हटने लग जाए तब समझिएगा कि हाँ अभी ना मजा आने वाला है, क्योंकि आप बाकी सब चीजें फिर बाय प्रोडक्ट बन जाएंगे। फिर आपको लगेगा कि ठीक है, लाइफ में कर्म जो मिला है वो करना है, क्योंकि पहले घर का जो नेचुरल काल चक्र के अंदर मालिक हैं वो मंगल हैं और वो दसवें घर में जाके उच्च के भी हो जाते हो जाते हैं। सर्वार्थ चिंतामणि बोलती है कि अगर पहले घर का मालिक दसवें घर में हो, ऐसा व्यक्ति बहुत नाम कमाते हैं। क्यों कमाते हैं? क्योंकि उनके लिए कर्म ही सब कुछ बन जाता है, रिजल्ट नहीं है, कर्म है। तो आप अपना कर्म पूरे दिल जान सब कुछ लगा कीजिएगा तो कभी थकान होगी नहीं लाइफ के अंदर। दूसरा चीज ये होगा कि आपको कोई दबा नहीं पाएगा। तीसरा चीज ये होगा कि आप अपने जीवन अपने तरीके से जी पाएंगे, आप किसी के भी अधीन नहीं होंगे, किसी भी इच्छा के अधीन नहीं होंगे। तो जितनी भी इच्छाएं दिमाग में आती हों किसी भी चीज को लेके, उन सबको आधे से आधा कर दीजिएगा। ये सबसे बड़ा उपाय है। दूसरा काम है कि अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए, डेली वॉक पे जाइए, आप कोई ना कोई एक ऐसा काम कीजिए जो आपको जिंदा रखे। और इसके लिए अपने लगन के में बैठे हुए राशि का साइन देखिए, कौन सा एक्टिविटी करना है। और इसके लिए एक पांच नौ अगर आ जाए तो ये फायरी साइंस हैं। फायर का मतलब है मेरे को ना कुछ नया करना है, मतलब अग्नि जो है ना वो बहुत जल्दी रिजल्ट चाहती है। पहली जो जो पहला साइन जहां पे अग्नि चालू हो रही है, जिसको मेष की राशि बोलते हैं, वहां पे तो सडनली चाहिए, क्विकली चाहिए और कुछ ना कुछ नया तो स्टार्ट करना है। नहीं करेंगे तो अंदर से शांति नहीं आती है। तो कोई ना कोई तो एक ऐसा काम करना है लगन की राशि के अनुरूप जो आपको जिंदा रखे। जैसे कि एक पांच नौ के अंदर कुछ ना कुछ अग्नि तत्व है, दो छह दस में कुछ पृथ्वी तत्व है, खाने का सामान है, कोई मेहनत का सामान है, किसी के हम काम आ जाएं, कोई और कर्म कर लीजिए, कोई डिफिकल्ट काम लाइक कैप्रिकॉन अगर लगन में हो तो व्यक्ति सोचता है छोटा मोटा काम करना नहीं है, कोई बड़ा काम ही करना है, कोई बड़ा हाथ ही मारना है, कोई ऐसा काम करना है जो नहीं किया हो किसी ने, जो आज तक जो पहाड़ ना हिलाया गया हो। कैप्रिकॉन बिल्कुल सूर्य सर पे होता है तो कैप दसवां घर उदय होता है, तो कैप्रिकॉन वो साइन है। तो जब दसवां घर उदय हो रहा हो लगन के अंदर तो वो व्यक्ति छोटे मोटे कामों से ना संतुष्ट नहीं है। शनि है ना वो, जिस काम को करने में बहुत मेहनत जाए वो काम करना है। इसी प्रकार तीन सात ग्यारह अगर हो तो तीन नंबर तो बहुत ऐसे नंबरों में से है जो हमेशा ना बच्चे की तरह पूछने वाले मोड में रहते हैं कि क्या बना है, क्या खाएंगे, क्या क्या पढ़ेंगे, बिकॉज ऑफ क्यूरियोसिटी है तीन नंबर। और जब तक इन लोगों को नहीं मिलेगा ना कोई बात करने के लिए, कोई इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए, कुछ ढूंढने के लिए, क्यूरियोसिटी की तरह कुछ कुछ ना कुछ ढूंढना तो है, कहीं से कोई कहीं से भी कुछ पुरानी चीज ढूंढ के, जैसे बच्चे होते हैं ना घर के अंदर घूमते हैं और वो कभी इधर ढूंढेंगे कभी उधर ढूंढेंगे और फाइनली कुछ ना कुछ ढूंढ के निकाल लाएंगे और फिर बोलेंगे देखिए अब इससे कुछ करेंगे। तो ये तीन नंबर की बाकायदा हैबिट्स हैं, आप देखिएगा। अगर लिब्रा है तो वो बैलेंस करके चलते हैं, यूनियन में विश्वास करते हैं, देखते हैं कि कहाँ पे जाके नए समझौते हो सकते हैं, किससे मिला जा सकता है, क्योंकि उनके लिए रिलेशनशिप सब कुछ है। उनके लिए लोगों से गठजोड़ बनाना ही उनकी लाइफ का प्रायोरिटी है। पर आप सोचो वो लगन में है तो वो इच्छाओं के अधीन है ना लिब्रा, कि मेरे को ये करना है करना है। अगर सामने वाले का रिस्पॉन्स किसी और प्रकार का आ रहा है तब भी अगर वो मैलेफिक, उनका लगन का मालिक मैलेफिक हो जाए तो फिर वो लगेगा कि इस व्यक्ति ने मेरे को अच्छा जवाब नहीं दिया। तो जो भी आपका लगन का मालिक है ना वो आपको अपने अधीन बना रहा होता है कहीं ना कहीं से, क्योंकि वही इच्छा है, यही राशि की इच्छा है, है ना। और चार आठ बारह तो आपको पता है इमोशनल है। कितने सारे वीडियोस में सिखाया है कि कर्क के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि घर जाना है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है घर कब जाएंगे। आठ नंबर है उसके लिए, उसके लिए ट्रांसफॉर्मेशन एक शब्द है, पर आप देखिएगा कि आठ नंबर के लिए अधीनता क्या है, क्योंकि ना पहला घर ही डिसाइड कर देगा, पहला घर ये डिसाइड कर देगा आपके लिए आप कितने स्वतंत्र या परतंत्र रह पाते हैं, ये पहला घर डिसाइड कर देता है। तो ना आप अपने आप को ना कभी तो एक बड़े पिक्चर से सोचिएगा, एक कैमरा लगा के, जैसे एक कैमरा लगा के एक बर्ड्स आई व्यू लिया जाता है ना ट्वेल्थ हाउस से, तभी शायद केतु की दशा के अंदर बहुत सारे रियलाइजेशंस होते हैं। तो बर्ड्स आई व्यू से सोचिएगा कि और कहाँ पर मेरे को मेरी जिंदगी का जो ये ट्रैक चल रहा है, इस ट्रैक के अंदर कौन सा स्टेशन चल रहा है, कहाँ पे आके मेरे को उतरना है और ये गाड़ी लेके भाग क्यों रहे हैं। तो एडजस्टमेंट्स आप जितना लाइफ में करेंगे वो आपका लगन का मालिक बता देता है। आपके लगन का मालिक जितना कमजोर है तो आपसे कोई कुछ भी बोलेगा, आप बोलेंगे हाँ जी हाँ जी हाँ जी। और लगन का मालिक अगर मिला दस में उचका, नाइन्थ हाउस में उचका, लगन में बैठा हुआ बहुत स्ट्रांग, बोलता है यार कोई कुछ भी हो मैं तो अपने हाल में बहुत खुश हूँ, पैसा है नहीं है। वो कुछ लोग होते हैं उनके पास कुछ भी नहीं होता ना तब भी वो बहुत खुश हैं, जिनके उनको जो मिल रहा है जैसा मिल रहा है वो बहुत बढ़िया है। और उसी यही जो क्वालिटी है ना लगन के मालिक की, यही आपका अंदर की मस्ती दिखाती है कि आप कितने मस्त हैं अपनी जिंदगी के अंदर। तो अपने जिंदगी के अंदर आपकी जिंदगी में दुन, आपको दूसरों से कितना फर्क पड़ता है ये लगन का मालिक बताता है। अगर आपका लगन का मालिक दिग्बली हो जाएगा, उच्च का हो जाएगा, या बारहवें घर के मालिक के साथ मिल जाएगा, या केतु के साथ मिल जाएगा, ऐसे लोग जिंदगी में अपनी दुनिया में इतने मस्त हो जाते हैं, उनको यही ध्यान नहीं रहता है न्यूज़ चल के रहा है, कौन सा साल चल रहा है। और ये बात मेरे को तब रियलाइज हुई कि एक व्यक्ति की, एक व्यक्ति से मैंने पूछा कि आप न्यूज़ नहीं, न्यूज़ के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन थी, और ये बहुत साल पहले की बात है, शिप पे वो साउथ अफ्रीकन जेंटलमैन थे, तो उन्होंने मेरे को बोला कि मैं न्यूज़ नहीं पढ़ता। मैंने बोला उसका रीज़न क्या है? तो उन्होंने कहा कि मेरी दादी ने कहा था अगर न्यूज़ इंपॉर्टेंट होगी तो वो आप तक आ जाएगी, अगर इंपॉर्टेंट नहीं होगी तो आपको चिंता लेने की ज़रूरत है नहीं। और मैंने बोला यार ये तो बहुत अच्छी बात है ना, ये तो विजडम है, ये तो विजडम ऑफ द सेंचुरी है। और मैंने ट्राई करा कि अगर इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट होगी आप तक आ जाएगी, अगर इंपॉर्टेंट नहीं होगी फर्क पड़ता नहीं। जब आप इस मोड में आ जाते हैं ना, बार अगर बिल्कुल ही आइसोलेशन आपको देता है लाइफ टाइम के लिए, बार बार घर आइसोलेशन देता है आपको लाइफ टाइम के लिए, तो जब आप इस मोड में आ जाते हैं तो, तो आप बहुत ही ज्यादा विरक्त हो जाते हैं इस जीवन के अंदर। पर लगन का मालिक लगन में हो तो ऐसे व्यक्ति को बहुत बोध रहता है कि मेरे को क्या करना है, नहीं करना है, किस कहीं अगर कोई व्यक्ति नहीं पसंद आया तो नहीं बात करनी, फिर कोई उसके साथ समझौता नहीं है। लाइफ में समझौते करने बंद कर देते हैं इस व्यक्ति। तो अगर अपने लगन को ठीक करना है, समझौते करने बंद कर दीजिए। अगर एप्पल जैम खाना है ना तो बोलना है एप्पल जैम ही खाना है, क्योंकि कई लोग ना इतने दबे हुए होते हैं कि वो ना ये भी नहीं बता पाता उनको खाना क्या है लाइफ में। वो उनको जो मिल जाता है जब बाकी लोगों की इच्छा ना, वो उसमें बोलते हैं हाँ ठीक है।
जो सब बोल रहे हैं वो खा लेंगे। और कोई कोई हर ग्रुप में ऐसा होता है जो बोलता है नहीं मैं मैं खाऊंगा ही नहीं। तो ये जो एटीट्यूड है ना, पहले घर से आता है, हमेशा पहले घर से आएगा। तो ये था आज का वीडियो, एक बेसिक फाउंडेशन है। आज पहले घर से चालू करा है, बारह घर कवर करने का कोशिश करेंगे। आ, इसके अंदर मेरा एक आग्रह है कि ये कर सकते हैं कि आप अपने क्वेश्चंस भेज सकते हैं, पहले घर के लिए भी और दूसरे घर के लिए भी। अगर क्वेश्चंस टेक्निकल हुए, कुछ ऐसे हुए जैसे कि पहले घर का मालिक अगर वक्री हो तो, है ना, चलिए ये तो मैं अभी कवर कर दूंगा। या और आपको लगता है कोई स्पेशल कॉम्बिनेशन हो रहा है, आपको लगता है कोई चार्ट के अंदर ये प्रिंसिपल काम नहीं करता है, तो वो क्या करेंगे, वो क्वेश्चंस हम सेकंड पार्ट में कवर करेंगे। बिकॉज ये चीज तो जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ मेरे को किसी कोर्स में पढ़ानी थी, पर कोर्स से अच्छा मेरे को लगा कि एक काम करते हैं, इसको ना यहाँ से स्टार्ट करते हैं। अगर कुछ मेरे को लगेगा कि इसके बाद भी कभी कोर्स का जरूरत है तब देखेंगे, सोचेंगे, लेकिन ना अभी तो बारह घरों में यहाँ से बेसिक्स फाउंडेशन चालू कर रहे हैं, तो इसको इसके अंदर से क्वेश्चंस पूछ सकते हैं आप, आप को कोई और स्पेशल रिक्वेस्ट हो गया तो वो पूछ सकते हैं, और सेकंड हाउस के लिए क्वेश्चंस भेज सकते हैं कि नेक्स्ट टाइम हम करेंगे सेकंड हाउस के remedies कौन कौन से होते हैं और किस तरीके से लाइफ के अंदर चेंजेस करते हैं। तो अभी ना पहला पार्ट है, है ना, अभी तो हम बेसिक्स पार्ट कर रहे हैं, अभी समझ रहे हैं remedies, remedies में किस की remedies कहाँ से देनी है, अगर लगन का मालिक नीच हो, हेम्ड हो, कहाँ से remedies और निकाल सकते हैं। अभी हम इसको धीरे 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 लेवल अप करते जाएंगे, पर यहाँ से इतना बेसिक्स तो समझ में आना चाहिए। तो I will see you guys next time. Thank you, bye bye.